नमस्कार, मैं हो ससी, संध्या समाचार में आपका स्वागत है, आए जारखन के दिन भर की खबर जानते हैं अपरेल के अंत या माई के प्रथम सब्ता में सुरू हो सकती है, फोरॉम जारखन एकेडमी कॉंसील की वेपसाइट, जैक.जारखन.जोबी.िन के माध्यम से अलने जामा लिया जा रहा है, डियो द्वारा अनुमोदीत विद्याले की विद्यार्थियों को ही आवेदन जामा करने की जानकारी जैक वेपसाइट पर उपलब्ध है, इधर जैक द्वारा वर्ष दो है जाते इसकी मैट्रीक वाइटा की परिछा में सामिल होने वाले विद्यार्थियों को बिशाय में बदलाव करने तथा आवेदन जामा करने के समय दी गई जानकारी में कोई गलती हो करने पर उसमें भी सुधार का मौका दिया गया है, भारत में कोरोना से राहत 24 घंटे में आए 114 नए केस, भारत में कोरोना के नए मामले में लगातार गिरावट आ रही है, देश में एक दिन में कोरोना वाइरस संक्रमन के 114 नए सामने आये हैं, इसी के साथ देश में को जारी किये गए आकड़ों की मताविक भारत में कुरोना अब धीरे धीरे खत्म होने की कागार पर पहुंच गया है पिछले एक महीन से कुरोना के गराप में लगातार गिरावर्ट देखने को मिल रही है जारखन में कक्छा आठवीत तक के स्कूल 20 जनवरी तक बंद कड़ाके की ठंड और सितलहर के चलते जीला परसासन ने कक्छा आठवीत तक के स्कूल 20 जनवरी तक के लिए बंद कर दिया है ऐसे में जन जीवन अस्त ब्यास्त है इसकूल जाने वाले बच्चों को कोई परसानी नहीं हो सके इसलिए जीला परसासन ने कक्छा एक से लेकर आठवीत तक के सभी बोर्ट के स्कूलों को 20 जनवरी तक के लिए बंद कर दिये हैं जबकि कक्छा नौ से लेकर बरावीत तक के स्टूडेंट की पढ़ाई रोजाना चलेगी इस समन में जीला अधिकारी ने आदेश दिये हैं जिसके बाद D.I.O.S. ने दिशानी देश जारी कर दिये हैं रांची में होने वाले इंडिया भैस न्यूजिलेंड T20 मैच का टिकट 23 जनवरी से होगा उपलावद भारत और न्यूजिलेंड के बिज तीन मैच की T20 सीरीज का पहला मैच 27 जनवरी को जहर्खन के रजधानी रांची में खेला जाएगा रांची के जए S.E.A. स्टेडिय में होने वाले मुकाबले के लिए टिकट की दरे घोशित कर दी गई है बता दे भारत न्यूजिलेंड T20 मैच के लिए सबसे सबसे टिकट 10 एह रुपे का मिलेगा वहीं 4,000 रुपे से ज़्यादा कीमत वाले टिकटो पर होस्पिटलिटी की सुविधा भी मिलेगी बता दे की BCCI ने टीम का एलान कर दिया है हादिक पांडया इस सीरीज में टीम इंडिया की कप्तान करेंगी सलक पर उत्रे पारा मेडिकल कर्मी जारखन की रहधानी राची के सलको पर सोमवार को बवाल हुआ है अपनी मैंगों के समर्थन में सलक प्रवतिर राज भर के हज़ारों पारा मेडिकल कर्मी के पुलिस पसासन से तीखी नोग जोक भी हुई मौराबादी मैदान से मुख्यमंत्री आवास की और बढ़ रहे पारा मेडिकल कर्मीयों को रोकने के लिए जो बैरिकेटिंग लगाई गई थी उन्होंने उसे तोड़ दिया राज भर के पास हालात ऐसे बने की पूलिस को हालात नियतित करने के लिए लाठिया भाई नी पड़ी पारा मेडिकल कर्मी पुरों निधायत कारेकरम के ताहत अपनी म्यांगों को समर्थान में मुख्यमंत्री आवास गेने रांची में कठा हुए पारामेटिकल कर्मियों की सिकाय था कि मुख्यमंत्री हमांसुरण ने तीन माह का वादा दिया था जो तीन साल में भी पूरा नहीं हुआ बाबूलाल मरांडेन सियम हमांथ पर बोला हमला पुरो मुख्यमंत्री एवं बीजेपी बिधायक दलक्रिनेता बाबुलान मरांडी ने निलंबित IAS पुजा सिंगल के बाहने मुख्य मंतरी हमान सुरेन पर निधाना साधा है बाबुलान मरांडी ने CM हमान सुरेन पर पुजा सिंगल के खिलाब साबुतों के अधार पर करवाई नहीं करने कारूप लगाया बाबुलार मराणी ने कहा है कि इडी ने जो साबूत और साक्ष दिये हैं उस अधार पर जार्खन की निलंबित खान सची पूजा सिंगल के खिलाप प्रिवेशन और क्रॉप्शन एक्ट का मामला दर्ज होना चाहिए था लेकिन सरकार ने अभी तक ऐसा नहीं किया गौतला भाय की निलंबित आई एस पूजा सिंगल इस समय एक महिने की अंत्रिम जावानत पर हैं और जार्खन से बाहर रह रही है उनके खिलाप मनी लोड़नी का केस भी चल रहा है जार्खन के हेल्थ आई वेलने सेंटर का होगा काया कलाप जार्खन में सेंचाले सभी प्रात्मिक स्वास्थ केंद्रों और स्वास्थ उपकेंद्रों को बदल कर स्वास्थ और कल्यान केंद्र हेल्थ आई वेलने सेंटर बनाया जा रहा है उसका उद्देश सेवावों की एक बिश्त्री सेंखला के लिए ब्यापक प्राथ्मिक स्वास्त देख भाल परदान करना है इसके लिए आयुसमान भारत हेल्थ अन्वेलनेस सेंटर की बेवास्ता चुस्त दुरुस्त की जाएगी द्रसल स्वास्त विभाग राज की जानता को अपने आसपास में ही स्वास्त सेवा उपलब्द कराने के लिए हेल्थ अन्वेलनेस सेंटर को स्वास्त के समुधाईक जिमेदारियों के प्रतिगंभीर बना रहा है इसके लिए हर सेंटर में अस्थानिय प्रतिनी धित्व बढ़ाया जा रहा है ताकि अस्थानिय लोग अपनी जरूरतों के हिसाब से इसमें सुधार कर सके मन्त्री चमपाई सुरेन 26 बीमान से गया चेन्नाई सुबे के परिवहन मंत्री चमपाई सुरेन को बेहतर इलाज के लिए चेनाई सिफ्ट किया गया है उन्हें बीसेस बीमान से चेनाई ले जाया गया 14 जन्वारी से उनकी तवियत खराब थी TMH में उनका इलाज चल रहा था बता दे आदिवासी कल्यान से परिवहन विभाग के मंत्री चमपाई सुरेन के तवियत बिगड़ गया है उन्हें आज दो पर बिसेस बीमान से चेनाई भेजा गया वह 14 जन्वारी की रात से जमसेद पुरिसी TMH में भरती थे उनके सहायक गुरू परसाद ने बताया है कि मंत्री चमपाई सुरेन के वह हलका बुखार और सरदी थी एक दिन तो उन्होंने अपने अस्तर ही दवा खाई लेकिन सुधार नहीं होने पर TMH चले गए रांची पहुंचे जहारखन जेडियू के नए परभारी असोक चौधरी परदेश जद्यू के परभारी बनने के बाद बिहार सरकार के मंत्री असोक चौधरी पहली बार जहारखन दवरे पर आया है सोमवार को वे रांची पहुंचे रांची और पोटपर करकाताव ने उनका स्वागत किया इस दोरान असोक चौधरी ने कहा एक जारखन और बिहार का रिस्ता भाई बहन जैसा है जारखन में जनाधार बढ़ाने के लिए वे पार्टी की नेताव के साथ चर्चा करेंगे इससे पहले उन्होंने कई सवालों के जबाब देने से परहेज किया बता दे जारखन जेडियू को मजबूत करने के लिए जेडियू लगातार पर्यास में जूटा हुआ है इसी को देखते हुए सोमवार को जहरकंट जद्धिव के नए परभारी वा बिहार सरकार के मंत्री असोक चौधरी राची पहुचे हैं राजभोन के पास अनुबंधित नर्सों ने तोड़ी बैरिकेटिंग राजभोन के पास पुलिस ने उनकी जड़ाप हो गई इसके परदरसन करी बैरिकेटिंग तोड़कर आगे बढ़ गए राची में अनुबंधित मेडिकल स्टाप का परदरसन काफी जोरदार हो रहा है जारकन अनुबंधित पाराची किसा कर्मी संग और जारकन अनुबंधित फिजियो थेरेफी संग ने भी एनेचेम कर्मियों के अंदोलों को समर्थन दिया है बता दे जार्खन में राश्ट्रिय स्वास्थ मीशन के तह स्वास्थ विभाग में अनुबंध पर सेवा दे रहे एनेम जीम नर्स और अनुबंधित पारामेटिकल कर्मनी अपनी एक सुत्री मांग सेवा अस्थाई करन के लिए मुख मत्रिय आवास गहरने के लिए आकरोस मार्च की सक्त में मुराबादी मैदान से निकले हाए जार्खन बिजली बित्रन नीगम लिमिटेट की और से खुश खबरी जार्खन बिजली बीतरन निगम लिमिटेड की ओर से उभगताओ को 100 उनिट बिजली मुफ्त दी जा रही है बिजली मुफ्त देने की योईना लागू होने के बाद लाखो ग्रामीन छेतरों को इसका लाब मिल चुका है तीन महिने से ग्रामीन छेतरों में रह रहे लाखो ग्रामीन छेतरों को बिजली बील सुनी आ रहा है इसमें उभगताओ की सुझ बूज एक बड़ी भूम का निभार ही है विभाग द्वारा बताया गया है कि अगर उभगता बिजली का सही उप्योग करे तो जीवन भर बिजली मुप्त मिल सकती है विभाग के जीएम पीके स्रिवास्तों ने बताया कि ग्रामीन छेतरों में बिजली की खपत भी कम होती है वैसे मैं दिकास उभगता 100 यूनिट बिजली खर्च नहीं कर पा रहे हैं जिसके कारण उभगताव का बिजली बिल सुनिया आ रहा है अगर उभगता 100 यूनिट बिजली से कम की खपत करता है तो जीवन भर के लिए बिली मुप्त हो जाएगी वार्डन से तंग आकर रात के अंधेरे में होस्टल से निकली छात्राएं पच्मी सिंभूम जीला के खुटपानी कस्तूरबा अवास्ते बिद्याले की 60-70 छात्राएं वार्डन की परताणा से परसान होकर सोमवार अहले सुबा उपायुक से मिलने सवानाले परसर पहुँच गई अचानक इतनी बड़ी संका में पैदल ही कस्तूरबा की छात्राओं को देख कर सभी कोई हैरान थे ततकाल ही इसकी जनकारी उपायुक्त अन्यन मितल को हुई तो उन्होंने जिला सिक्षा अधिक छक अभय कुमार सील को छात्राओं से मिलने भेजे इस दोरान जनकारी देते वे छात्राओं ने बताया कि खुटपानी कस्तूरबा अवासे बिद्याले की वार्डन सुसीला टोपनो बिद्याले में पढ़ने वाली छात्राओं को कभी काफी परतारित करती रहती है छात्राओं से ही सवचाले की सफाई टीम बना कर किया जाता है जिसकी जब पारी होती है उनको सफाई करना जरूरी होता है इसके अलावा सफाई के नाम पर 16 रूपे सुल्क भी लिया जाता है विद्याले में कारेकरम आयोजीत करने के नाम पर भी 16 रूपे सुल्क वसुली जाती है 17 फरवरी से सुरू होगी रांची से देवघर की बीमान सेवा दिली और कुलकत्ता के बाद देवघर से तीसरी उड़ान रांची के लिए सुरू होने वाली है DGCA की अनुमती के बाद एरलाइन्स कंपनी इंडिगो ने देवघर से रांची के हवाई सेवा की सेडियूल जारी कर दिया है रांची से देवघर के सेडियूल जारी होते ही फलाइट की बुकिंग तेजी से होने लेगी है देवघर से रांची हवाई सेवा का इंतियार कर रहे लोगों के लिए खुसकबरी है धन्यवाद